तो वेलकम है आपका आपके चैनल पर तो आज हम बात करने वाले हैं कि अमरूद की जो कटिंग है वो कैसे त्यार करते हैं तो जैसे आपको पता यह बाग है हमारा तो कटिंग के बाद मैंने कुछ ट्राइग कि चलो एबर कटिंग करके उसको लगा के देखते हैं कि अगर कु है वो सेलेक्टेड डिकटिंग मेन लगाई है तो उसी का मैं कुछ दिखा रहा हूं जैसे यह मैंने लगाया है यह बालू मिट्टी में लगाई गई थी यह कोकोपीट के अंदर है और यह सिरफ चोवेस्टिक कंपोजर का जो होता है खात उसमें लगाया था इसे वो और बाकी ये बालू मिटी में लगाया था क्योंकि मुझे लगा कि जर्मिनेशन बालू मिटी में जादा होता है और सोफ्ट भी जादा रहती है तो जड़ चलने में असानी होगी तो मैंने ये कुछ कटिंग लगाई हैं जैसे उपर अलग है नीचे ये लग हैं ये इधर अलग है ये ताइवान पिंक का हो गया और सासात में ये सहसूत की कटिंग लगाई है जो बड़ा वाला होता है और ये गूगल की कटिंग हो गई तो मैंने कुछ ट्राइए किया है और सासात में वह हैं जो लास्ट में वह हैं जो सुगर के लि कट्टे का जो बना लिया उसमें मैंने लगाए यह ताइवन जो पिंक तो सभी है वैसे तो पर यह जो है वो है जो आरका किरन होते हैं जो उसके लिए जो कामाते जादा रेड होते हैं वो यह प्लांट है तो इसमें भी देखो फुटिंग चल गई है और इसमें देखें यह बहुत ज़्यादा जल रही है और यह देखिए इसमें तो सहसुत भी लगाए तो मैंने ऐसे कटिंग त्यार किया है जो ताइबन पिंक का है बाकी इसके लिए कुछ नहीं किया था कटिंग लग ली साथ-साथ में उसको एक बार हाफ गड़न्टे के लिए यह फंगे साइड में मैंने रखा और उसके बाद उसको जो रूट हार्मोन लगाके उसको लगा दिया बस इतना ही किया था और साथ में जो हमने पूली हाउस बनाया है इसके अंदर रखा इसके अलावा कुछ नहीं है बाकि पानी बगर डालते रहो फोड़ा रखें तो जल् कितना रेश्यू रहेगा कि यह चीजे त्यार हो सकती है या फिर नहीं हो सकती अब इसमें यह हमने चीकू का लगाए था बट कुछ नहीं हुआ इसमें फुटिंग वगरा नहीं चली है बट इसमें चल गई अभी देखते हैं क्या रजल्ट रहता है मैं आप अपडेट दे